साहिबो, वहाचान मैं मिताप काए, जाहिगुर्न सुभू साहिबो, क्या कर चरुस्व यत लोलनाए, जाहिगुर्न सुभू साहिबो, साहिबो, हाजाई कुर्न सुभू साहिबो, साहिबो, वहाचान मैं मिताई कुर्न सुभू दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आपके अपनी यूड़ोग चैनल असन रजाबब प्रैंट्स, आज केस वीडियो में हम बताने वाले है, व्लॉंक, और वो खुंसा होगा, आपको बताने वाले है डिल्ली एरपोर्टसे श्रीनागर केसे जाना होगा, कहा से, क्या लेनी होगी सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर हम आपको देने वाले हैं तो फ्रेंड्स इस वीडियो को इस्टिल आयन तक देखना है बल्कुल फ्रेंड्स हमारी जर्नी शुरू होती है दिल्ली से दिल्ली से हमारी फ्लाइट थे श्री नगर के लिए हम हजरत निजामुद्दीन रेलवे इस्टेशन पर उतरे वहाँ हम बहाँ निकले वहाँ पर एक आफी टैक्सी ओला उबर वाले मौजूद थे आपको एर्पोर्ट जाने के लिए करीब 250 रुपीज से 400 रुपीज पे करने होते हैं हम 4 परसंते तो हमने करीब 400 रुपीज पे करके इंद्रा गांधी इंटरनेशनल एर्पोर्ट टर्मिनल 3 पर हम गए वहाँ से हमारी फ्लाइट थी दिल्ली टू श्री नगर दोस्तों हम एर्पोर्ट आ चुके थे करीब 2 वर पहले दो गंटे पहले आ चुके थे तो अब हमारे पस काफी टाइम था हम वहाँ पर एर्पोर्ट में अंदर चेक-इन करने के बाद वहाँ पे कई प्रीमियम लोज है जहाँ पे आप अनलिमिटेट खाना खा सकते है बिल्कुल 1 रूपीज के अंदर हमारे पास HDFC का क्रेडिट कार्ट था तो उससे हमने ये फैसलीटी उपलब्द करी और हमने फ्री ओफ कोस्ट यानि की 1 रूपीज में हम चारो जनों ने खाना खाया अनलिमिटेट रॉयल लोज करके आप वहाँ पे जा सकते हैं और खाना खा सकते हैं एर्पोर्ट के अंदर अनलिमिटेट फिर हमारी फ्लाइट ऑन दा टाइम थी टाइम से हम श्रीनागर पोज गए और बहुत ही खूबसूरत वादियों को देखते हुए आप भी अगर श्रीनागर जाएंगे तो आपको बहुत ही खूबसूरत बरफ की चादर में लपते हुए पहार दिखेंगे और जब हम एरपोर्ट पे लेंड करें तो पूरा एरपोर्ट बरफ से ही ढखा हुआ था जिस तरफ देखो उस तरफ बरफ हम एरपोर्ट से बाहर निकले तो वहाँ पर भी आपको एरपोर्ट के बाद बरफ ही मिलेगी फिर हम एरपोर्ट से जैसे ही बाहर निकले तो हमारे हाउस बोर्ट के ओनर थे हमारे हाउस बोर्ट के ओनर फिरोज भाई वो हमें पिक अप करने आ गए एरपोर्ट पर दोस्तों हम हिवाजद से पोज गए हमारे हाउस बोर्ट में फिर नेक्स्ट मॉर्निंग काफी स्नौफॉल हो रही थी जो हमने सुबह इतना इंजोई करा स्नौफॉल पर हमारे हाउस बोर्ट के ओनर के साथ और उनकी फैमिली के साथ पाई साब कितना हुआ बोट का उधर देखो सो सो ले लो इनसे भी सो रुपर बैठने का हुआ है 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 किसा आगा इस पर दोनों मूबिल साथ रहे है जुप अछी पीछ फिर इनक्या कर दो आगी हमारी हाउस बोट से निकल के फ़र्स्ट डे श्री नगर हमारा एक्सप्लोर करने का था तो हम आउस बोट से निकले उचिकारअ राइट से हम ए रोड तक गाए फिर बाइक, कर हम कर से निखे व diva जिनका चार्जिस बहुत ही आपको जिसी साफ से घूमना है उससे मिल जाएगा और वह सारी हाउसबोर्ट है इन ही से हम एक रुके रहे हैं यह कम से कम 1200 हाउसबोर्ट अवेलिबल है अब देख सकतों क्या शांदार बर्फीले रोड है और बहुत ही अच्छा मौसम है और इतनी सॉफ्ट इसनों है इतनी सॉफ्ट इसनों है कि आप हाट लगाएंगे तो इनके मार भी सकती हो गैट नमबर साथ से हमारी हाउसबोर्ट की कार हमें अवेलेबल हुई फिर वहाँ से हम श्रीनगर गूमने गई पूरा स्विच्जी लेंड बना हुआ अच्छा हुआ ऐसे ही मुसम है आप क्या हूप बोर्ट का नाम क्या है रोयल लॉज रोयल लॉज फ्रेंट्स जिस हम रोयल बोर्ट में धेर है वो बहुत ही अच्छा हूप हाउस बोर्ट है रोयल लॉज बहुत ही अच्छा हाउस बॉड़ड और बहुत ही फैमेली ट्रीट है प्रेंट्स री नगर में हमने सबसे पहले देखा तो व्यूपॉइंट डेखा वहां से आप डेल लैक के व्यूपॉइंट डेख सकते हैं वहां पे दो नजारे आपको को मिलेंगे सामने जमी हुई बरफ के पूरे डेलेक्स जमी वी है और आप सामने उचे उचे पहाड़ और उचे उचे पहड़ जो बरफ में ठके हुए है इतने खुबसूरत लगसते हैं दोनों व्यू आप इस पॉइंट पर आके देख सकते हैं फिर हम वहां से नेक्स्ट प कई पार्क में और यहां पर बहुत सारे बाहर स्ट्रीट फूड है चीकन नॉन्वेज जो नॉन्वेज खना पसमिं करते नॉन्वेज के लिए है और बहुत शांदर लोकोस पर आपको बहुत अच्छा यहां पर स्नैक्स मिल जाएगा तो आईए हम आप इस पार्क को आपक कितनी बरफ है यह श्री नगर में ही है अब बरफ देख सकते कितना इंच यह कम से कम चार इंच बरफ पड़ी है तो काफी अच्छी है और यह पार्क काफी खुबसूरत है और यहां पर आप स्ट्रीट फूड पे भी कर सकते हैं आप ट्वेंटी रुपीज से शुरू है आ पर लपादा भी एक नाम की डिश है तो आप उसे खा सकते हैं क्या है लबासा लबासा बहुत ही अच्छी चीए तो आप सब खाना एक बार यहां पर विजिट जरूर करना इस जगा का नाम है क्या है इस जगा का नाम मकई पार्क ये एक रेस्टोरेंट है मकई पार्क इसके बाहर आप देख सकते है ये डेल लेक के बिलकुल सामने है यहाँ पर आपको स्ट्रीट फूड मिल जाएगी सभी तरीखी आप खाना खा सकते है कुछ देर हमने वहाँ पर इंजोई करा और हमारे फोटो पिक्स और वीडियो बनाएं बहुत य अच्छे अच्छे फिर वहां से हमने कुछ देन नाश्टा किया नाश्टा बहुत ही टेस्टि था यहाँ आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे अच्छी profit जहाँ से आप कर सकते हैं फिर हम नेक्स्ट जन्नी पे गए मुगल गार्डन वहां से आपको आगे बताएंगे इस ओईस रुपे का टिकेट लगा है दोस्तों तो आप देख सकते हैं यह हम मुगल गार्डन पे आएंगे हम अम अंदर जाते हैं चलों यह हमेरा मुगल गार्डन का इंट्रेंस है हम अंदर जाके आपको पुला गार्डन घुमाएंगे यह जिसे कि आप जानते हैं मुगलो सहाजान ने बनाया था और इसकी पूरी बायर को आपके लगी है तो आप आराम से देख सकते ही प्लीज आप यहां ज़रू विजिट करें चरिए 24 रुपीस हैंट टिकेट है पर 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 संड़ी है यह तिकिट वहां पर मिलता है आप वहां टिकेट काउंटर पर जाके एजीली टिकेट देख सकते हैं इसको आप पूरा रीड कर सकते हैं, यह ने बनाइया, कब बनाइया, केसे बनाया, सर्दी में आएंगे, यह सामने लेक है, डेलेक है, और यही से नंनिकरा है, आप सकते है Hoitoya की लोटे की अप देख सकते हैं, यह बोह darakना है यहां आप गरमी में आएंगे, दिख यहाँ पर यहें इसका प्पूरा का पूरा बरफ नहीं दीखेंगी उस वक्त आपको दीखेंगी normal सी वादिया यह बिल्कुल नहीं मिलेगी तो आप winter में आते जो बरफ दीखेंगी winter में नहीं आते है तो यौहाँ पर गार्डन जो बहुत ही खुबसूरत मुगल गार्डन बनाया था वह गार्डन है ठीक है तो हम यहां से आप पूरा विजिट कर लो बस सेम वेसे ही मैं आपको बस बताता जाता हूं कि कौन सा किसे क्या है तो आगे हम चलते हैं बहुत उचाही तक जाना पड़ता है वहां तक आप देख सकते हैं वहां तक ही यह गार्डन फैला हुआ है तो वहां तक आप विजिट कर सकते हैं मैं यही से दिखा रहा हूं आपको ठीक है तो यार वीडियो को लाइक तो करो इतने खुबसूरत नजा चाते हैं तो बहुत ही सस्ता फेकेज हमने आप लोगों के लिए लाए है तो कैसे करना होगा वो सारी जानकरी हम आपको देने वाले है इस वीडियो के अंदर हम अपनी हाउसबोड के अंदर जाएंगे वहां पर आपको सारी डीटेल वन बाई वन बताएंगे कि कहां से हमन से लिकर पर परसने पाथ हजार से लेकर एक लाफ तक का भी पेकेज अवयले बीले तो आप यहां पे आ सकते हैं बहुत ही शांदर व्यू है तो आपको मैं पेकेज डीटेल आगे देने वाला हूं लो क मारी दो चार्थें कि अिर्टेंटी, ही इन्सामें कि अरते हैं. कि ही इनार निसल्ड कि।ेह का अणिर्ट अर्ड।ेह्ओ दुन कि अरताज। ज्यु्क शुन गल्य चर्फि noi कि अलब है कि एसी लिए स्थान् wire थे्य।गाद। आप जब भी वीजिग करें तो यहां पर यहां पर यहां पर इस जाड़ कर सकते हैं बहुत इचे वे में आपको यहाँ पर गढ़र सिंहीं हैं फर्रेंट्स हम आगए हैं चश्मशाही यह भी गार लगार्टन है आप गर्मी में आएंगे तो देखने लाएक है वरना बरफ ही बरफ दिखेंगी पहाड देखो चलो अब हम जीनत के संग चलेंगे आगे चश्मेशाही बाग देखने चलो चलो आप आगे चलो आप यहां आएं आपने साथ स्वेटर, सॉल, गलव्स अगेरा हर चीज लेके आएं तो कि यहां एक हादबा इस टाइप के बिलकुल ना लाएं शूज लाएं लॉंग शूज लाएं या गंबूट लाएं कि यहां पर बोई चलो और मेरी दाई यह है कि आप शूज सिर्फ ए यहीं से आपको 400 रूपीज या 300 रूपीज के बरफ वाले शूज बहते हैं आयराम से लाल चोग कहीं से भी बाई कर सकते हैं तो चलो यह फाउंटेंस हैं और यह लॉमडी तो नहीं है यह का कुट्ता है यह देख सकते हैं हम कल गुलमर के ट्रिप करेंगे तो वहां आपको हम बताएंगे कि हम वहां से क्या-का शॉपिंग कर रहे हैं और कितनी चिप पैस प्राइज में तो इस चैसमे जाही की जो खासियत वह वह है कि आहां पर चश्मे में से पानी निकलता है अब हम भी देखेंगे कि कैसे चैसमे अबहरा फरस्ट श्रीनगर में कंप्लीट हो चुका था नेक्स डे हमें जाना था मॉर्णिंग में गुलमर क्विज में बताने वाले हैं तो फृण्ड इतनी कमायल के वीडियो को लाइक करे शेर करें सब्सक्राइब करें तो आज हमानों सेकंड दे है कश्मीर का, हमाँ श्री नगर से निकले हैं, गुलमर्ग की तरफ, तो अभी हमा श्री नगर से गुलमर्ग का जो रास्ता है, वो 54 किलो मिटर्स है, अभी हम तर्ण मर्ग 20 में हस्ते में पहुंचे हैं, यह बहुत खुशुरक नजार है, चार रा हैं मेरा तंबर्ग से हम शेयर टेक्सी लेंगे लेके हम कुण मेर्ग जाएंगे देन आगे की विजिट हम आपको आगे बताते हैं आब हमारे साथ हुआ क्या था हम हमने क्या पूरा पेकेज लिया था तो पेकेज में ही हमारा गाड़ी इंक्लूड है और सब कुछ इंक्लूड है और ये हमारे फिरोज भाई है फिरोज भाई हमें हर जगा गुमा रहे हैं ये हमारे हाउस बॉर्ट के ओनर है तो आप इंसे आम इंका इंटर्वीू भी लेंगे इनके हाउस बॉर्ट पर आपको पूरी डीटिल तो वहाँ से हमने टैक्सी करी टैक्सी करने के बाद हम गुलमर्ग पहुचे गुलमर्ग पहुचने के लिए आपको टैक्सी करनी जरूरी है इन विंटर सीजन अगर विंटर सीजन नहीं है समर सीजन है तो आप टैक्सी करने की जरूरत नहीं क्योंकि ये स्पेशल कार होती है जो इसके चेन लगाए जाते है टायर पर तो उसकी मदद से ही ये बरफ पे चलती है वरना नॉर्मल कार के टायर फिसलते है तो इस वज़ा से वहाँ पे आगे की तरफ हमें टेक्सी करके जानी होती है अब हम पहुच चके थे गुलमर्ग वेलकम टू गुलमर्ग सीटी बहुत ही कमाल की जगा है गुलमर्ग यहाँ पे हमने गंडोला राइड करी 740 रुपीज के अंदर फिस्ट फैस तक गए फिर वहाँ से हमने बहुत सारी राइड करी सलेज राइडिंग करी सलेज राइडिंग हमने बहुत ही मज़े लिए सलेज राइडिंग के पूरी टीम ने हमारी और फिर उसके बाद हमने कई ऐसी एक्टिविटीज है जो हमने करी एक्टिविटीज करने के बाद हमें बहुत ही मज़ा आ गया गुलमर्ग में गुलमर्ग पूरा बना ही है एक्टिविटीस के लिए तो आप वहाँ बहुत सारी एक्टिविटीस कर सकते है स्किन कर सकते है साइकल राइड कर सकते है आप साइकल चला सकते है और आप आपकी प्रसनल बाइक लेके गुम सकते है आप बहुत ही मजा आता है और सिकन कर सकते हैं इसकिन करने में बहुत ही मजा आता शुरूवात में आपको चलाने में तकलीफ होगी आप चला नहीं सकोगे लेकिन फिर सीख जाओगे फिर आराम से चला पहुगे तो इसी तरह हमारा सेकंड़ डी कम्पलीट होता है फिर हम 3R day सोनमर्ग गए और देख सकते हैं रस्ता कितना खुबसूरत है बहुत ही शानदा लुकिंग है और आप देख सकते हैं यह हमारे साथ एक रीवर चल रही है और यह देख सकते हैं कितने प्यारे गोड़े है सोनमर्ग सोनमर्ग की वादिया देख के हमारे होश ही उड़ गए थे क्योंकि इतनी खुबसूरत पहाड और खुबसूरत पहाड़ों से बेते हुए जरने फिर वहाँ सोनमर्ग में पहुच के हमने सनोबाइक के राइट के मजल यह बहुत ही कमाल की राइट थी सनोबाइक की तो वहाँ से हम उपर की तरफ गए सनोबाइक की मदद से और फिर उपर जाने के बाद वहाँ का जो नजा रहा था वो बहुत ही देखने लायक था सोनमर के अंदर यह विंटर का माहूल अलग है और समर का माहूल अलग है इस ओन मर्ग में और यह बहुत थंड है वरफ बहुत जादा है हूँ जम्रें बोलना नहीं जा रहा है देखिए आप इस दो वाइट के थुरू आए हैं और यहां से आगे गाड़ी नहीं चाहती है कि हम अब समर का हमारा पूरा डे कंप्लीट हो चुका था तो अब हम लोड चुके थे सौन मर्क से श्री नगर की तरफ अब हमारा नेक्स डे का था पैल गाउं तो इसी तरह हमने पाचो दिन गुजारे अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पे घूम कर विजिट करकर हमारा पेकेज था फाइफ नाइट सिक्स डेस का बहुत ही शांदर और बहुत ही अच्छा रहा और कैसे ये पाचो दिन निकले हमें पता नहीं चली अब हम बताते हैं कि हमारा क्या पेकेज रहा कितने प्राइज में हमने बुक करा कहा से बुक करा कैसे बुक करा वो सारी ज थी हमारी house boat के room बहुत ही साफ और neat and clean थे हमारे house boat के owner का नाम था फिरोज भाई वहाँ से भी आप book कर सकते हो उनको भी contact करके आप आपके house boat को book कर सकते हैं अगर आप मैं आपको बता दू हमारा पर night पर couple पढ़ा 5,000 पाच हजाग रुपए उसमें हमारा include था खाना पीना रहना और मलब फुल नाइट आना जाना टैक्सी हर चीज उसमें इंक्लूडेट था यानि की पाच हजार रुपे तो हमारे पाच दिन के हुए 25,000 रुपे पर कपल ठीके तो आप अगर मैं आपको बता दूँ अगर आप चाते हैं कि तू स्टार होटल चाते हैं या फिट्री स्टार या फाइफ इस्टार जिस भी तरह की की आप रेटिंग के चाते हैं हम आपको प्रवाइट कराएंगे सब सबसे अच्छी प्राइज में और सबसे बहतरीं प्राइज के अंदर हम आपको पैकेज देने वाले हैं कपल पैकेज देने वाले हैं जितने ज़्यादा आप लोग जने ज़्यादा होंगे उतना आपको सस्ता पड़ेगा आपका पैकेज अगर आप पैकेज लेना चाते हा से कम पाच हजार रुपे से लेकर एक लाख रुपे का पेकेज भी बाई कर सकते हैं हमार पास सभी पेकेज आवेलेबल है तो फ्रेंड्स मुझे कॉंटेक्ट करें कॉंटेक्ट नमबर नीचे है और फिरोज भाई के भी कॉंटेक्ट नमबर नीचे है तो आपको हम अच्छे के according, आप हमें बताएंगे उस according आप को चाहिए, आप चाहते हैं कि 2 स्टार तो basic हम आप को 2 स्टार देंगे, 3 स्टार, 5 स्टार तो आप के budget के उपर हैं अगर आप चाहते हैं कि नहीं हमें बहुत लोग प्राइस के अंदर, cheapest price के अंदर काम करना है वो भी हम आपको पेकेज अवेलेबल कराएंगे यानि कि सभी पेकेज अवेलेबल हैं आप बोलते हैं यार भाई हसन भाई हमारा इतना ही बजट है तो बेफिकर हो जाएए हम आपके लिए बहुत ही अच्छा पेकेज लेकर आए हैं तो आप हमें कॉंटेक्ट करिए अब हमा और हमारा ट्रिप क्लाउस और खतम हो चुका था तो यार हसन भाई रुके थे हमारे यहां बहुत अच्छे गैस्टे उदेपूर से आए हैं लेकिन सर्दी बहुत थी इदर कश्मीर वे तो मतलब इनको बहुत मज़ा भी लग गया एंटेंवेंट हो गया बरफ देख लिया बहुत अच्छा पैकेज रहा है इनको हमारी तरफ से अगर किसी को भी आना कश्मीर चाहता है वो इनसे कंटैक कर ले या मेरा नंबर इनसे लेले हम आपको कैश्मीर पैकेज विद रिजडेबल प्राइस दे देंगे और अभी डल लेक देख लो सारा फ्रीज लगा है यह म अगर अगर आप इस इस टाइम में आ जाओगे तो ठंड इतनी होगी सर लेकिन बरफ का मलब स्नोफॉल का यह एंजॉइ सब कुछ हो जाएगा आपको सर फ्रेंट्स इतनी कमाल की वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें औ और हमारे इतने खुबसूरत हसन रजा यूटूब चैनल को सबस्क्राइब करें